हेलो फ्रेंड्स स्वागत आपका मेरे चैनल पेट्रोड इंडा में आज मैं आपके लिए कहा हूँ इस दू का डी मैक्स वीक्रॉस मॉडल तो देखते हैं इसमें क्या है खास तो आपको मिलता है प्रोजेक्टर हेडलाइट जो लो बिम के लिए होता है और रिफ्रेक्टर हेडलाइब जो होता है हाई बीम के लिए यह टॉपेंड मॉडल है तो टॉपेंड में आपको मिलेगा डिरल्स और जब लोवर मॉडल हम लेते है तो इसमें हमको मिलता है फाउग्लाइब दोस्तों वीक्रॉस आपको मिलते है 60-neat से बड़ा तरंक इस में मिलता है अपको इसका capacity जो लिटर में calculate नहीं होता है वह होता है kg में तो ये certified है 265 kg के लिए तो आपको इसको platform जो मिलता है वो है 5 ए 5 का दोस्तों इसका carrying capacity काफी अच्छा है मेरा weight है 80 kg और मैं बयठा है इसके door पे तो आप सोच सकते हो अगर 80 kg इतना सा एरिया अगर ले सकता है तो पीछे काफी सारी जगा पड़ी है so it can take more weight so it's a nice for your journey and long tools गाड़ी बाप बहुत सरा आपको space मिलता है यहाँ पे driver और passenger के लिए cup holders मिलते है वही यहाँ पे कुछ सामान रखना है तो उसके लिए आपको compartment मिल जाएगा दोक्यूमेंट के लिए compartment है जैसे हम देखते आगे center armrest जो है driver का उसके नीचे भी काफी सारा space आपको मिल जाएगा वही पे bottle holder भी आपको मिलता है then driver side में आप देखते हैं नीचे साथ में जो वह इस्टिंग है वह काफी अच्छा है back support जो है वह भी काफी अच्छा है plus thigh support अच्छा है जो लाउंडर में आपको ठकने नहीं देगा plus seat जो है वह six-way adjustable है आप उपर नीचे पीछे आगे आपको जिस तरीके से करना है seat को आप की साथ से adjust कर सकते हो गाड़ी में मिलता है आपको climate control जो काफी effective है आपको rear side में कोई brain की जरूत नहीं पड़ेगी so it's good with आपको मिलता है 6 speaker with surround sounds उसका quality भी काफी अच्छा है जो इस गाड़ी को suitable है गाड़ी में हमको मिलता है TCS और ASP आफ करने का बटन अगर आप off-roading पे जा रहे हो तो यह काफी useful रहेगा अगर आप enjoy काना चाहते हो इसको switch off कर दीजे and enjoy the off-roading और soft-roading so it's quite good for off-roading car side में यह उसके आपको मिलता है ORM side adjustment के बटन जिससे आप ORM उपर नीचे यह आफ टो फोल्ड कर सकते हो आगे की तरह पीछे भी हमको leather seats मिलते है जिनका thigh support जो है वो enough है और back support amazing है तो इसमें भी आपको अगर long tour पे जा रहे हो तो फोई तक्रीव नहीं होगी साथ में यहां पर आपको काफी सारी loads of spaces मिलती है जैसे आप देखते हैं यहां पर तो seat के बीचे pockets मिलते है then cup holders यहां मिल जाते है और हम देखते तो फिर से door में आपको bottle holders मिल जाता है पीछे वगर passenger bet है तो उनके comfort के लिए उन्होंने central armrest भी दिया है then पीछे वाले headrest जो है वो adjustable है आप इसके ऊपर यह नीचे कर सकते हैं गाडी में front में हमको मिलते है dual independent wishbone suspension जो गाडी को काफी अच्छा ride दिते है और off-roading में भी काम में आते हैं दोस्तों यह गाडी जो है यह off-roading और खड़ाब रस्तों को handle करने के लिए बनी है तो इसमें आपको पीछे में मिलता है soft lifting जो गाडी को अच्छी capabilities provide करता है और wear load भी ले सकता है दोस्तों बात करते हैं गाडी की engine की गाडी में आपको मिलता है 2.5L का diesel engine जो काफी powerful है इसमें आपको मिलता है 134 PS का power plus 320 Nm का torque जो कोई भी रस्ता क्रॉस करने के लिए अच्छा है अगर आपको फर्स जाते हो तो torque आपको help करेगा वहां से बाहर निकलने में अगर आपको pick up लेना है pick up के लिए आपको PS 134 वो काम में आएगा गाडी की ride quality काफी अच्छी है कि मैंने आपको suspension के बारे में अल्ड़ी बता चुका हूँ आप driveality के बारे में बत करते हैं गाडी का steering और जो clutch है वो काफी light है तो मुझे feel आ रहा है जैसे मैं कोई छोटी गाडी चला रहा हूँ क्योंकि मैं जब पहली बार ये गाडी चला है तो मुझे डर लग रहा था कहीं मुझे truck येसा feel ना आ जाए पर इसमें आपको ये feel नहीं आएगा आप आप काडी का size भूल जाते हो कि आप कौन से size की गाडी चला रहे हो so it's the best part of this car अगर diesel engine भी है तो आपको उसमें vibration वह नहीं आएगा जो diesel engine में जनरी रहता है so it's the best car in diesel engine so I'll suggest you to go for that अगर आप off-roading और इसमें सब interest रखते हो तो ये आपके लिए बेस गाड़ी है और इसमें और खासियत यह है कि अगर मैं चाहता हूं मुझे highway पे cruise करना है so I can travel और I can cruise whole day on triple g-lit triple g-lit speed पे मैं इस पे travel कर सकता हूं उसके लिए आपको इसमें मिलता है cruise control जो steering पे available है मैं steering से उसको control कर सकता हूं गाड़ी का top end का on road price नाधपूर में जाता है around 20 lakhs और उसका base model जो लाता है वो around 18-19 lakhs so वो भी price ज्यादा नहीं है अगर compare करते हो कोई आप SUV होती है इस size की बड़े engine की तो उससे ये price काफी कम है suspension का फायदा ऐसा है कि जैसे मैं speed बढ़ाता हो क्योंकि spring बने load लेने के लिए वो load लेने के बदा ज्यादा अच्छे से काम करते है इस गाड़ी में तो दोस्तों आज की ये बस इतना ही अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो please like and subscribe thank you